रादे रादे आप सभी को बड़े मंगल पर की देशारी सुब कामनाओं के साथ मेरा प्यार भड़ा नमस्कार आज इस पुस्ट में हम आपे लिए बड़े मंगल पर किये जाने वाले कुछ ऐसे उपाय लेकर आए हैं जो आपकी सरसरा की समस्या को दोर करेंगे हिंदू धर में सब्ता का प्रतेक दिन किसी न किसी देवी जिवता को समर्पित है दिन के अंसार भगवान की पूजा करने से सुब फलों की प्राप्ती होती है वहे रोज हनुमाल जी की पूजा करने से व्यक्ति के संकतों का निवारण होता है हलनकि मंगलवार वो बजरंग होते हैं और भक्तों की मनुकामनाय पूरी करते हैं ऐसे में जेट महा में आने वाले मंगल भार को हनुमान जी की पूजा करना बहुती सुब होगा और सभी इच्छा मनुकामना पूरी होंगी धर्मित मानिताओं के अनुसार जेट महा में आने वाले हर मंगल भार का करतना करने से जीवन में सुख शम्रती का वास होता है इस मां का पहला बुद्वा मंगल 28 मैं को दूसरा चार जून को तीसरा जारा जून को और चौथा बड़ा मंगल 18 जून को पड़ेगा इस दोरान कुछ उपायों को करने से व्यक्ति कि हर समस्या दूर होगी और हर मनुका पूरी होगी आई जानते हैं ये उपाय और कौन से हैं माना जाता है कि इस दिन हनुमान जीची पूद्वार के इस उपाय को करने पर लोगों को जल्द उनकी क्रपा प्राप्त होती है इसलिए बड़ा मंगल महापर के मौके पर बजरंग बली का आशिरवार पाने के लिए तन और मन से पवित्र होकर लाल रंकी उनी आशन पर बैठकर हनुमान चाली सका साथ बात लगाता पात करें और बड़ा मंगल पर हनुमान की से मंचाह आशिरवार पाने के लिए उन्हें सिंदूर का चोला और लाल रंके फल और प्रसाथ के रोप में फल भी चढ़ाए और इसके साथ ही इसके बाद सुद्यगी का दिया जलाकर दिसीगी से बने हुए बूनी का प्रसाथ जरूर चढ़ाए इसके बाद सुन्दर कान का पात करें और बड़ा मंगल पर अगर आप बजरेंग बली की विशेश रपा पाना चाहते हैं तो ऐसे में आप हनुमान जी की दोरान मीठा पान चढ़ाना बिलकुल ना भूले हिंदु धर्म के अनसार मानने ता है कि हनुमान जी को पूजा में मीठे पान चढ़ाने पर लोगों के हीवन में हमेशा मिठास बनी रहती हैं और लाइफ में तो कि हुए सभी काम बिना किसी परिशानी के पूरे हो जाते ह और ये आपको शी नौकरी कैरियर से समस्या से परिशान है तो इस दिन ये उपाय करें क्योंकि बुड़वा मंगल का दिन सभी के लिए सुभ होता है इस दोरान नौकरी में प्रमोशन और वेटन और रधी के लिए हनुमान जी के मंदिल जाएं वहाँ पर हनुमान जी के जोग बनते हैं मानित है कि ऐसा करने से हर छे तुम्हें अपार सफलता मिलती है और ये इस सनी से समध्य कोई बरिशानी है तो सनी के असुप्रभाओं से मुप्टी पाने के लिए भी हनुमान जी की पूजा अरारना का पड़ा महात्य है जेट महा के किसी भी मंगलवार के जरूरत मन्नों में काला चना और बूंदी बाढ़ सकते हैं मानित है कि ऐसा करने से सनी दोस्तों से मुप्टी मिलती है सनी दोस्त को दूर करने के लिए बुढ़ा मंगल पर हनुमान जी की पूजा अवसे करे और बड़ा मंगल पर उन्हें काले चने और बूंदी का भोग ज़रूरत मंदू में बाढ़ते इस उपाय को करने से हनुमान जी प्रसंद होते हैं तो यदि आप सनी पीड़ा से परिशान हैं तो पड़े मंगल पर ये उपाय पवस्थी करें और जीवन में कैसी भी परिशानी है उसको दूर करने के लिए इस दिन ये इसे उपाय करें जी जाने से वेक्ति को तना होने लगता है ऐसे में आप बुढ़ा मंगलवाद के दिन बजरंग बली को 21 केली का होग लगाएं बात में इन केलों को बंदरों को खिलाएं माना जाता है कि इससे हनुमान जी प्रसंद होते हैं और आपके सारी कस्ट दूर होते हैं इसके साथ भी पहले से अच्छी हो जाती है और आप हनुमान जी के विशेश क्रपा पाना चाहते हैं या कोई मनुकामना है पूरी करना चाहते हैं तो जेट माह के मंगलवार के दिन बड़ा मंगलता दत रखना चाहिए और सुबा साम हनुमान जी के पूजा के साथ सुन्दरकान और बदन बाठ का बाठ करना चाहिए, ऐसा करने से सबी कस्ट दूर होते हैं और हनमान जी के ट्रपा से हर मनुकामना पूरी होती है, और यती जीवन में समस्या चल लही हैं कैसी भी परिशानी हैं, तो उन समस्याओं को दूर करने के लिए आप ये उपाय करूर करें, अगर जीवन में मंगल बना रहता है, बड़े मंगलवार पर हर तरह की समस्या को दूर करने के लिए बड़े मंगलवार के दिन 21 पीपल के बत्टों को साफ करके उस पर चंदन से सीरी राम लिखें और 108 तुलसी के बत्टों को लाल धागे या कपड़ी से बांध कर हनुमान जी के चरणों में अर्पित करने, इसके बाद हनुमान चालीशा और बजरंग बार का पात करें ऐसा करने से सभी दुखवा कस्त दोर हो जाते हैं और सभी समस्याओं से धीरे धीरे मुक्ती भी मिल जाती है, आपकी जीवन में कैसे भी बड़े सानी चल लएई है, बड़े पात के दिन हनुमान जी को गुट से बने हुए पुवे अर्पित करें और हनुमान जी के सामने पांच जमिली के टेल के रीपक चलाकर हनुमान चालीशा या सुन्दर कांड का पात करें इस दिन गरीबा जर्बकत मंद की मदद करें और आप सर्वत या पानी भी लोगों को दान शुरू दे सकते हैं एसा करने से हनुमान जी आपकी हर इच्छा को पूरा करते हैं और सभी कस्तों को दूर करते हैं तो ये कस्त और समस्यां को दूर करने के उपाय थे और ये आपकी जीवन में किसी भी प्रकाइश की आर्थिक परिसानी चल रही है तो बड़े मंगल के दिन ये उपाय करें आर्थिक संकट दूर करने के लिए वैच्च को आर्थिक तंगी का सामना करना पर रहा है तो जेट माह में मंगल के दिन हनुमाई जी को पूजा में सिंदूर एरपीट करना चाहिए ये उपाय करने से धन के योग बनती हैं और आर्ठिक संकत दूर होता है साथ ही बड़े मंगल के दिन आर्ठिक संकत से छुटकारा पाने के लिए हनुमान जी की विडिपूर्वर पूजा करें और बजरंग बली की पूजा में सिंदूर अर्पित करें ऐसा माना जाता है कि इससे आर्ठिक संमस्या दूर होती है और धन के योग बनती है तो ये थे दोस्तों बजरंग बली की पूजा में करने वाले कुछ ऐसे उपाय जो आपको हर तरह की संमस्याओं से मुक्ति दिलाएंगे कि आप अपनी समस्या के अनुशार कोई भी उपाय इसमें से कर सकती है आप को सफलता जरूर मिलेगी बजरंग बली की करपाными से इस बार दोस्तों पहले बड़े मंगल के दिल बहुत ही सुप सह्यों बन रहे है इसलिए अपनीसमस्या के अनुशार पहले बड़े मंगल के कोई उपाय जरूर करें सफलता अवस्य मिलेगी आप और आपके पूरे परवाद भगवान सीडी राम का आशिवार बना रहें बलरंग बली के क्रपा बनी रहें इसी कामना के साथ इस पोस्ट को समाब करने की याद्या चाहते हैं आप से सेखर मिलेंगे नई पोस्ट के साथ तब तक के लिए आप सभी को मेरी प्यार बड़ी रादे रादी आप से अपनी एक समस्या शेयर कर रहें हम प्रीवर सोसित सही गंभीर बिमार्यों से रसित हैं दोस्टों जिसके वज़ा से पोस्ट बनाते समय काफे परिशानी होती है सांस पुलने की वज़ा से आवाज स सही नहीं आप आती है इसके लिए हमें छमा करते हैं और अपना सही गंभीर हमारे साथ बनाए रखें उम्मीद करती हूं हमारी समस्या को समझ कर आप सभी साती हमारा सही गंभीर करेंगे इसके लिए आप सभी सातियों का हैरे से बहुत बहुत धन्यवाद जैश्री रादे क्रिष्ण राधे राधे जैस्टी राउंग